Hey guys, welcome to another video of Airsoft Gun India. Airsoft Gun India के नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। और आज जिस गन के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं that is CZ75, CZR75 है। ये थोड़ा सा अलग है ऐसे गन से या शैडो वाले से। तो ये जैसे कि मैं हर बार बोलता हूँ, ये एक्शन स्पोर्ट्स गेम्स कंपनी के द्वारा बनाया गया है और वो सेम कंपनी है जो डैन वेसन बनाती है। डैन वेसन के बहुत अच्छे अच्छे गन हमने बेचे हैं, तो उसी का मॉडल है, उसी का CZ75 है। इसका एक छोटा वर्जन भी आता है CZ75 duty and other models बहुत अलग अलग हैं। जैसे आप देखते हो ये CZ SP01 shadow है, CZ75 duty आप देख सकते हो। तो ये थोड़ा स्मॉल आता है, this is the full size version. आप देख सकते हो सेस्का ZBRZO 1936। तो 1936 से ये कंपनी है जो असली गन बनाती है, उसका लाइसेंस मतलब उनसे परमिशन लेकर के इस मॉडल का एयर गन बनाया है एक्शन स्पोर्ट्स गेम ने under the licence of CZ check Republic. Check Republic country है, चेक रिपब्लिक कंपनी से CZ से लाइसेंस लेकर के इन्होंने बनाया है ये एयर गन। और ये गन के बारे में अच्छी अच्छी बातें हम करने वाले हैं क्योंकि ये बहुत ही अच्छी गन है। सबसे अच्छी बात इसका Metal slide है, इसका जो स्लाइड है it's a metal, full metal slide है इसका। Blowback है, मतलब जिसका जो है पीछे बैक जाता है, जो लोगों को थोड़ा you know powerful type की गन चाहिए जिसमें से बैक जाता है उनके लिए काफ़ी अच्छी है। स्टील बीबीज हैं, इसके अंदर बीबी स्टील की पड़ती हैं और ऐसे बॉक्स में आता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे प्रेस हो गया है। और आप इतनी महंगी गन खरीद रहे हो, चलो इंडिया के बाहर तो गन सस्ती होती है तो समझ में आता है, इंडिया में इतनी महंगी गन खरीद रहे हो तो उसको ऐसे रखना तो आप पसंद नहीं करोगे। तो मैं क्या रिकमेंड करता हूँ कि आप ऐसा एक गन बॉक्स खरीद लीजिए। इस गन बॉक्स का आपको फ़ायदा ये होगा, इसके अंदर आपकी गन सुरक्षित रहेगा, सही तरीके से आप रखिए, संभाल के रखिए। इसको रख करके आप जो है अपने अलमीरा में रख दीजिए। मैं आपको ये क्यों रिकमेंड कर रहा हूँ, वैसे तो हमारे पास बहुत महंगे महंगे बॉक्स भी हैं, इसके अंदर चाबी वाबी लगता है, क्योंकि आप इसको रख करके आर्मी में रखिए, मोर देन इनफ है। बट अगर आपको पैसा ज़्यादा खर्चने हैं तो आप वैसे बॉक्स भी ले सकते हैं, बट मिनिमम एटलीस्ट ये तो आप करिए ही करिए। अब स्पेसिफिकेशन पे जाएंगे, आप देख सकते हैं यहाँ पे स्पेसिफिकेशन है। इसकी लंबाई 210 mm है, 960 ग्राम इसका वजन है, मतलब रफली रफली एक किलो है। साढ़े चार एम एम का इसका बीबी है, 17 बीबी का इसका जो कैपेसिटी है। मटेरियल जो है मेटल और एबीएस दोनों मिला हुआ है, 1.6 जॉल इसका पावर है, 312 फीट पर सेकेंड, 95 मीटर पर सेकेंड जो इसका FPS है, विच इज वेरी नाइस. आप देख सकते हो ऐसे बॉक्स में। चलिए अब इस गन के दीदार किए जाएं, आप देखोगे क्या बहुत ही अच्छी है ना इसके अंदर बनाया गया है। बट आपको आ, गन बॉक्स में रिकमेंड कर रहा हूँ। ये इसका मैनुअल है, इसमें चीज़ें बताई गई हैं कैसे इस्तेमाल करना है, कैसे यूज़ करना है प्रॉपर। इसके अंदर आप देख सकते हो यहाँ पे डिटेल में दिया गया मैगजीन कैसे बाहर आता है, इसके अंदर इसे कैसे खोलना है, है ना, कैसे CO2 लोड करना है, पूरी बातें इसके अंदर डिटेल में बताई गई हैं। आप इसको पढ़िए, कोई भी गन खरीदते हैं तो उसको एक बार पढ़ लिया कीजिए यूज़ करने से पहले। अब चलिए, ये एलन की है। एलन की आपको पता है किस लिए इस्तेमाल किया जाता है। एलन की का इस्तेमाल किया जाता है CO2 लोड करने के लिए।
और ये गन है एंड ओ माय गॉड, ये तो काफ़ी अच्छी गन है। इसमें क्या सबसे खास बात लगी मुझे पता है, I don't know कैमरे पे दिख रही है नहीं दिख रही है, इसका सिल्वर क्रोम, ओ माय गॉड, इसका ट्रिगर बहुत खूबसूरत है। और ये ब्लैक के वजह से इसके अंदर जो ट्रिगर का कलर है काफ़ी खूबसूरत दिख रहा है। जनरली ब्लैक होता है तो ये भी ब्लैक बनाते हैं, बट इसको क्रोम बनाया है। और इसका बैरल भी देखिए क्या सॉलिड पूरा साइज का है, बहुत ही अच्छा। यहाँ पे मेड इन ताइवान का स्टिकर है, ये स्टिकर आप निकाल सकते हैं चाहे तो, बट मैं आपको रिकमेंड करूंगा नहीं निकालने के लिए। यहाँ भी जाउल का स्टिकर है, ये भी आप चाहें तो निकाल सकते हैं, बट मैं आपको निकालने के लिए नहीं बोलूँगा। दूसरा, ये सबको गलती से भी मत निकालिए क्योंकि इसी से प्रूव होता है कि ये एयरगन है। कुछ लोग होशियारी के चक्कर में उसको घिस देते हैं, डोंट डू दैट, कभी भी गलती से मत करिए। और देखिए इसका क्रोम, ओ माय गॉड, ये बहुत ही प्यारा लग रहा है। मैं मैं गन्स की तारीफ़ तो करता हूँ क्योंकि मुझे गन्स पसंद है, बट ये तो काफ़ी सुंदर है। इससे इसको सेल इजेक्टिंग जिसे कहते हैं ना असली गन में, वैसा निकलता। ओ माय गॉड, इसका ये भी बहुत ही प्यारा है। तो ओ माय गॉड, ट्रिगर भी इसका काफ़ी, पुल भी काफ़ी अच्छा है। Let's put the magazine out. आप देखोगे यहाँ से नीचे बिल्कुल असली गन की तरह ये पीछे आर पार दिखता है, क्या सॉलिड दिखता है, वाह। तो ये ऊपर का जो है वो मेटल का है, ये जो पार्ट है ये पॉलीकार्बोनेट का है, हाई पॉलीकार्बोनेट, लेकिन फील कुछ नहीं होता है, है ना। ये ये वाला पार्ट जो है तो पॉलीमर का है ही है, बट ये एक्चुअली मेटल की तरह फील होता है पूरा का पूरा। And this looks very cool. मैं इसकी तारीफ जितनी कम करूँ, ज़्यादा करूँ उतनी कम है। आप देखिए पूरा क्रोम वोम, वाह, वेरी नाइस, बहुत ही cool, very nice, very nice, काफ़ी अच्छा, काफ़ी अच्छा इसे बनाया गया है। दैट इज़ रियली गुड, बहुत बढ़िया है, बहुत खूबसूरत है। इसकी तारीफ जो है, तारीफ के काबिल ये एक्चुअली बहुत ज़्यादा है। अब इसके अंदर CO2 कैसे लोड करते हैं, जनरली जो CO2 गन्स होती हैं उसके अंदर नीचे से CO2 डालते हैं तो दिखता है एलन की का जगह, इसके अंदर ऐसा नहीं है। और यहाँ देखिए एक बहुत मेन बात है जो मैं अधिकतर वीडियो में बोलता हूँ, जो लोग ध्यान नहीं देते हैं, after using the CO2 magazine charge release all the gas to avoid premature O ring seal failure. मतलब इसका ओ रिंग को की आपकी अगर ज़िंदगी बचानी है तो प्लीज़ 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 इसका CO2 जो है यूज़ करने का बाहर निकाल दीजिए, ख़त्म कर दीजिए, वरना जो है गन का जो है ओ रिंग ख़राब हो जाएगा और फिर आप इसको ठीक कराने के लिए आप हमें फ़ोन करेंगे और हम जो है मुकर जाएंगे कि सर नहीं हो सकता ठीक, एंड देन आप फिर you know उसमें पड़ जाएंगे कि नहीं गन ख़राब हो गया। तो ये आपकी यूज़ की वजह से अगर आप प्रॉपरली यूज़ नहीं करेंगे तो ये आपकी गन में इशू आ जाएगी। अब ये देखिए लॉक्ड है, कहीं नहीं आता। इसके आप देख सकते हो देयर इज अ पिन, तो इस पिन को प्रेस करना उंगली से और इसको आगे करना है, ये खुल जाएगी। This is the Allen key का स्पेस है, इसको ऐसे डालिए, यू घुमाइए, ये ऐसे खुल जाएगा। अब ये पार्ट थोड़ा सा ट्रिकी होता है क्योंकि कई बार क्या होता है इसके ग्रूम में आप अपने एलन की का जो ये कैप है इसको ढंग से डाल नहीं सकते, उसको डालिए आराम से, then you put it and इसके ऊपर आपको घुमाना है एट अ पॉइंट। जैसे आप यहाँ हैं, यहाँ पे ये रुक जाएगा घूमना, थोड़ा सा फोर्स और करना है और CO2 जो है इसके अंदर लोड हो जाएगा। अभी जनरली मुझे फायर नहीं करना है तो मैं इसको यूज़ नहीं करूंगा, मैं इसके अंदर CO2 लोड नहीं करूंगा। दो बातें का खास ध्यान रखना है कि इसको जब आपने CO2 लोड कर दिया उसके बाद इसको ज़्यादा जो है टाइट नहीं करना है। बहुत से लोग क्या करते हैं, वो उसको बहुत ज़्यादा टाइट कर देते हैं, CO2 लोड जैसे हो गया उसके बाद भी वो कसे जा रहे हैं कसे जा रहे हैं। ऐसा बिल्कुल मत करिए, इससे क्या होगा, अंदर का आपका ओरिंग कट जाएगा और गन जो है आपकी खराब हो जाएगा। तो ये एक एक्सपेंसिव ओवर प्राइस्ड जो है गन्स होती हैं, CO2 गन्स जो इंडिया में आप खरीदते हो या यूज़ करते हो, तो प्लीज़ उसको थोड़ा सा जिस जिस तरीके से आप इसे खरीदते हैं तो उसको थोड़ा सा अहमियत दीजिए, थोड़ा सा you know value दीजिए एंड थोड़ा सा विथ रिस्पेक्ट जो है आप इसको चलाइए, तो उससे क्या होगा, गन की आपकी लाइफ बनी रहेगी। दूसरा CO2 इसके अंदर बीबीज कैसे लोड करना है, इसके अंदर .177 के ऐसे मेटल के बीबीज डलते हैं। ये .177 साढ़े चार एम एम का, इसके लिए इंडिया में लाइसेंस की रिक्वायरमेंट नहीं है। इसको जो है पुल करना है नीचे नीचे, इसको आप ड्रैग करके लेके जाइए लाइक दिस, और यहाँ से बीबी भरते जाइए, लोड करिए and you are good to go. दूसरी बात, ये गन्स जब भी जाती हैं वो टेस्ट होकर जाती हैं, तो इसके ऊपर आपको स्क्रैचेस नॉर्मल सी बात है, या फिर जब आप इसे यूज़ करेंगे तो एक दो बार के बाद इसके ऊपर नॉर्मल से स्क्रैचेस आ जाती हैं। इन गन्स के ऊपर स्क्रैचेस आना नॉर्मल सी बात है, तो उन सब का भी आप ध्यान रखिएगा। दूसरा, किसी की तरफ पॉइंट मत करिए, किसी को डराइए धमकाइए नहीं, इस गन्स को बड़ी ही इज्जत के साथ इस्तेमाल करिए तो ये गन जो है हमेशा चलती रहेंगी। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया। अब जो लोगों को परचेज करना है कैसे करेंगे, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, उस पर क्लिक करके आप हमारे वेबसाइट पर जाकर के ऑर्डर कर सकते हैं। हम ऑल ओवर इंडिया डिलीवर करते हैं। आ, अगर आपको पेमेंट करना है तो आप क्रेडिट कार्ड से पेमेंट कर सकते हैं, आ, और आपको जो वेबसाइट पर जाकर के ऑर्डर करिए, आप उसमें बोलिए कि आपको क्रेडिट कार्ड से पेमेंट करना है, आपको लिंक भेज दिया जाएगा क्रेडिट कार्ड से पेमेंट करने का, और हम ऑल ओवर इंडिया डिलीवर करते हैं। आपको वीडियो अच्छा लगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर लीजिए। कोई सवाल हो आपका तो स्क्रीन के दिए हुए नंबर पे आप हमें कॉल कर सकते हैं सुबह 10 से शाम के 6 बजे तक, मंडे टू सैटरडे। और जो है ईमेल कर सकते हैं आप, अगर हमारा नंबर नहीं लगे, आप हमसे कांटेक्ट नहीं कर पा रहे हैं तो आप हमें मेल करिए airsoft gun india at the rate of Gmail dot com पर। मैं आपसे मिलूंगा अगले वीडियो में। Till then guys, have fun.